दस का डालूशन बनाने के लिए हम 50 माइक्रोलीटर सीरम ले लेते हैं, अब इसको हम एस्पिरेट कर देते हैं हेलो फ्रेंट्स, वल्कम बेक टू प्रेम बाट्या, डालूशन के क्रम में इस तीसरे वीडियो में हम जानेंगे कि 110 का डालूशन का उप्योग करके बायो केमेस्टी में किसी भी टेस्ट को हम किस परकार से लगाते हैं, तो सबसे पहले हम इस डालूशन को बनाना सीखेंगे और फिर हम इसे कैसे उप्योग मिल लेंगे, यह भी आप समझ पाएंगे, तो जैसा कि आप जानते हैं कि डालूशन बनाने के लिए मिनिमम तीन ट्यूब्स की जरूरत होगी, जिसमें आपकी जो पहली ट्यूब होगी, उसमें सॉलूशन वन होगा, और वह एक स्टॉक सॉ आते हैं, नमबर टू ट्यूब में आपका सॉलूशन टू होगा, जो की नॉर्मल सेलैन हो सकता है, या डिश्टिल वाटर हो सकता है, बाइक्यमिस्टी में जनरली हम डिश्टिल वाटर यूज लेते हैं, और एनस भी आप उपयोग में ले सकते हैं, तीसरी ट्यूब का 1 ml मातरा एक आप ट्यूब में लेंगे, और 9 ml मातरा आप नॉर्मल सेलैन या डिश्टिल वाटर लेंगे ट्यूब 2 से, और फिर इन दोनों अमांट का हम तीसरी ट्यूब में मिक्स करेंगे, तो आप देखेंगे कि तीसरी ट्यूब में आपका टोटल वॉल्यूम 10 ml हो गया जिसमें आपका 1 ml स्टोक सॉल्यूशन यानि की सीरम है और 9 ml डैल्यूट है, तो यदि हम प्रैक्टिकली करके देखें, तो हमारे सामने एक सीरम सेंपल है जिसको हमें डैल्यूट करना है और डैल्यूट के रूप में हम डिश्टिल वाटर का परियोग करेंगे, कितना ml डैल्यूट या डिश्टिल वाटर लेना है, यह आप पर निर्बर करता है कि आपको कितनी अमोंट में डैल्यूशन चाहिए, या कितने सारे टेस्ट आपको उस डैल्यूशन से लगाना है, तो इसके लिए हम अंत में एक आपको टेबल प्रोवाइड करा देंगे, जिसकी स चैंपल में से 50 µL serum डिश्टिल वाटर में एड कर लेंगे, तो आप देखते हैं जिस ट्यूब में हमारा टोल वॉल्less 500 µL हो गया, जिस में से 50 µL serum है, और 450 µL डिश्टिल वाटर है, तो इस डैल्यूशन का उप्यों करकर हम एक हम स्च Sort का टेस्ट लगाएंगे तो हमें करना क्या होगा कि हमारा जो भी प्रोसिजर है एस्ट टेस्ट का उसके अनुसार ही चलेंगे हमारे मामले में हम एक अर्बाकेम का किट यूज ले रहे हैं जिसमें हमें रियेजेंट लेना है पांसो माइक्रो लिटर और यह डालूशन का टेस दो मामलों में उस सिंपल टेस्ट से अलग होगा पहला कि उस टेस्ट में हम जो भी सिर्म सेंपल यूज में लेते हैं उसके इस्तान पर हम इस डियूशन का उप्यों करेंगे जो अभी हमने प्रिपेर किया है ताथ यदि हम हम एस्टी पीटी टेस्ट के लिए 50 माइक्रो ल रिजल्ट आ जाता है तो यहां आप देख रहे हैं इसका रिजल्ट आया है 106.38 लेकिन यह फाइनल रिजल्ट नहीं है तो फाइनल रिजल्ट प्राप्त करने के लिए आपको इस वैल्यू को 10 से मल्टिप्लाई करना होगा तो अगर हम इस वैल्यू को 10 से मल्टिप्लाई क एक तो आपको serum के इस्तान पर diluant यूज में लेना है दूसरा आपको जो भी result आएगा उसको 10 से multiply करना है अगर आप 1 by 10 का dilution का उपयोग करते हैं dilution के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी dilution का basic video देख सकते हैं और अब हम उस table के बारे में बात कर लेते हैं जिसका उपयोग करके आप किसी भी amount का serum sample से किसी भी amount का dilution तयार कर सकते हैं जैसा कि आप इस table में देख रहे हैं यदि आपको 100 µL का dilution त्यार करना है तो उसमें आपको 10 µL serum और 90 µL distil water या normal saline उपयोग में लेना है यदि आपकी requirement और अधिक है तो आप 50 µL serum और 450 µL value to use में ले सकते हैं जैसा कि हमने अपने test में लिया था यदि आपको और अधिक मात्रा में requirement है dilution बनाने की तो 1 ml serum ले सकते हैं और 9 ml distil water ले सकते हैं तो इस परकार से आपका जो भी requirement है उसके अनुसार आप इस table का उप्योग करके dilution बना सकते हैं I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अच्छी जानकरी मिली होगी यदि जानकरी अच्छी लगी है तो वीडियो को like कर लीजीगा और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजीगा और bell icon दबा लीजीगा चलिए मिलते हैं future की एक और वीडियो मे तव तकिली बाइ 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 थैंक्यो तेंक्यो बडियो वेरे मच्ची